स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे channel science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे BSNL का NB-IoT के बारे में। ये अभी काफ़ी रिक्वेस्ट किया गया था तो इसको हम लोग कवर करते हैं। तो समझिए कि यहाँ पे हम लोग बात क्या कर रहे हैं। ये पे समझिए कि आईओटी यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स डिवाइसेस को बहुत ज़्यादा बैंडविड्थ नहीं चाहिए। जब तक आईओटी कैमरा के बारे में आप बात ना करें तो जनरली जितने सेंसर्स हैं उनको बहुत कम बैंडविड्थ चाहिए होती है, यानी कितना एमबीपीएस या कितना केबीपीएस पर सेकंड चाहिए वो बहुत कम होता है। तो ये उसी के लिए बैकबोन बनाने का काम करने की कोशिश की जा रही है। और इसका मेन technology जो एनबी नाम में लिखा हुआ है वो है using narrow band. Narrow band एक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट होता है, ये समझना ज़रूरी है। नैरो बैंड ऑलमोस्ट हर चीज़ में अप्लाई हो सकता है। तो यहाँ पे हिसाब ये बनाया जा रहा है कि नैरो बैंड का इस्तेमाल करेंगे, यानी कि अगर स्पेक्ट्रम आप लेते हैं, जो भी स्पेक्ट्रम का बैंड है उस बैंड के अंदर आपका एम्पलीट्यूड ज़्यादा ऊंचा है और विड्थ कम है तो उसे नैरो बैंड कहा जाएगा। जैसे कि हम बहुत पतला स्पाइक अगर आपका जैसा उसको स्पेक्ट्रम ग्राफ में देख रहे हैं स्पाइक आ रहा है तो उसे कहा जाएगा नैरो बैंड सिग्नल, और देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा मोटा है तो उसे कहा जाएगा ब्रॉड बैंड, और पूरा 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 स्पेक्ट्रम ही खा जा रहा है तो उसे कहा जाएगा अल्ट्रा वाइड बैंड सिग्नल। तो ये समझिए हर चीज़ में लागू होता है। ये बस मैथमेटिकल रेशियो की आपका एम्पलीट्यूड जो है यानी कि कितना ऊपर आपका सिग्नल जा रहा है एक ग्राफ में अगर आप ड्रॉ करें, और विड्थ कितना है, विड्थ कम पड़ना चाहिए, हाइट ज़्यादा होना चाहिए, तो उसे कहा जाएगा नैरो इस्तेमाल करेंगे। और ये सीधे कम्युनिकेशन देगा जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, यानी कि जो धर, अ, मतलब इंडिया के ऊपर जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है उससे कम्युनिकेशन देगा। उससे फ़ायदा ये होगा कि ये एक बड़ा सा पैच प्रोजेक्ट कर सकता है और ये पैच के अंदर हंड्रेड परसेंट ऑफ इंडिया आएगा, यानी कि इसका ये नहीं होगा इस लोकेशन पर काम नहीं करेगा, वैसा नहीं होने वाला। शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट कवरेज देगा इंडिया का। प्लस, अ, इंडियन मतलब जो समुद्री, अ, इलाका है, यानी कि हमारा जो नेशनल बॉर्डर्स जो एक्सटेंड करता है सी में, वो भी पूरी तरह से कवर रहेगा, कोई टेंशन वाला नहीं, यानी कि मछुआरे अच्छा बस पुष्ट तंदुरुस्त हालत में कवर में रहेंगे। तो यही इसका मेन सेलिंग पॉइंट है बीएसएनएल का कि ऑल इंडिया कवरेज है, मतलब डिस्कशन ही नहीं करना है क्योंकि सैटेलाइट से दे रहे हैं। तो अब बात करते हैं इसमें जो technology लगा है वो क्या है। तो ये समझिए कि, अ, बीएसएनएल कुछ खास technology के डिपार्टमेंट में नहीं करा। बीएसएनएल का काम है सैटेलाइट वाला डिपार्टमेंट को मैनेज करना। बीएसएनएल के पास काफ़ी सारे एसेट्स हैं, उसमें बीएसएनएल के पास काफ़ी सारा नेटवर्किंग सैटेलाइट्स है जो ऑलरेडी इस्तेमाल हो रहा है। जैसे कि आप कई जगह पे देखते होंगे कि बैंक का एटीएम मतलब गाँव देहात में है और कोई फाइबर ओवर कनेक्शन नहीं है तो कैसे वो चल रहा है, आप देखते होंगे छत पर छतरी लगा हुआ है जो कि सैटेलाइट कम्युनिकेशन चल रहा है। तो बीएसएनएल के पास technology बहुत पहले से था, तो बीएसएनएल वही सैटेलाइट technology को लेन, अ, मतलब एक तरह से कहिए पार्टनरशिप में, अ, स्काईलो के साथ, अ, उसको शेयर कर रहा है। तो स्काईलो जो काम है उनका काम है हार्डवेयर बनाना जो आप खरीदेंगे अगर आपको इसकी ज़रूरत है तो। तो ये हार्डवेयर जो है ऐसे बहुत सारे, अ, system होते हैं जो कि जनरली, अ, वन वे में कर दिया जाता है दाम कम रखने के लिए। ये टू वे है क्योंकि कई बार होगा सैटेलाइट से डेटा रिसीव करना बहुत आसान होता है, आपका डी-, डी-, डिश टीवी वही करता है, लेकिन वो सेंड ज़्यादा नहीं करता है, सेंड कुछ नहीं करता लगभग, मतलब बहुत कहिए तो सब्सक्राइबर कोड सेंड करता है। तो वही समझिए कि ये वैसा नहीं है, ये सिमेट्रिक है, यानी कि जितना डेटा ये ला सकता है उतना डेटा भेज सकता है। तो मान लीजिए आपके पास ऐसा नहीं कि सिर्फ यस या नो सिग्नल आप भेज रहे हैं, आप पूरा डेटा भेज सकते हैं। तो और इसका मतलब ये अर्ली प्राइस है, दाम चेंज हो सकता है क्योंकि ये अभी समझिए इसको रश किया जा रहा है वैक्सीन डिलीवरी के लिए, तो अभी मैं गारंटी नहीं दे सकता टाइम क्या है, लेकिन रफली एस्टिमेट के हिसाब से ये सौ डॉलर में इसे उतारा जाएगा, यानी कि आठ हज़ार रुपये के आसपास इनका टारगेट प्राइस है। और पर मंथ इसको चलाने का खर्चा आएगा एक डॉलर या तो सौ रुपया आएगा। मतलब ये चेंज हो सकता है, ये बात समझना बेहद ज़रूरी है। और इसका डेटा रेट आएगा ट्वेंटी के बी पी एस। तो ये समझ लीजिए कि ये बात सही है, ये satellite quote and quote internet है, लेकिन ये बहुत नैरो बैंडविड्थ का इस्तेमाल कर रहा है। फ़ायदा नैरो बैंडविड्थ का इस्तेमाल करने से बाकी सारे स्पेक्ट्रम लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे। और अगर आप ज़्यादा बड़ा स्पेक्ट्रम इस्तेमाल करने लगते हैं तो लोग आपको उसकी लाइसेंसिंग का झमेला करना पड़ता है। तो ये समझिए इसका जो नैरो बैंड है कई जगह पे इस्तेमाल करें, यही narrow band for internet of things devices के लिए मोबाइल टावर्स होते हैं। सारे मोबाइल टावर को जैसे मान लीजिए एयरटेल को दिया गया कि भैया तुम स्पेक्ट्रम के अंदर रहो, बी एस एन एल को दिया गया तुम स्पेक्ट्रम, तो दोनों स्पेक्ट्रम के बीच में एक बॉर्डर स्पेक्ट्रम होता है। नैरो बैंड का खासियत यही होता है कि वो बॉर्डर स्पेक्ट्रम के अंदर इस्तेमाल किया जा सकता है। तो यानी कि बाकी सारे सेल, अ, मतलब जो मोबाइल नेटवर्क वाले हैं वो आपसे लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे क्योंकि वो बैंड खाली रहता है। तो ये यही इसका फ़ायदा उठा रहे हैं। तो ये इनको भी यही फ़ायदा हो रहा है कि ये बैंड का इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि एल बैंड है, यानी कि इनका सिग्नल का फ्रीक्वेंसी अगर आप देखना चाहेंगे एक से दो गीगा हर्ट्ज़ के अंदर में आता है। तो एक से दो गीगा हर्ट्ज़ आप देखते होंगे कि, अ, वाईफाई राउटर जो देखते होंगे उसमें two point, two point five giga hertz रहता है। तो टू पॉइंट फाइव गीगा हर्ट्ज़ में ये नहीं है, तो फ़ायदा बहुत कम इंटरफेरेंस है। और प्लस जितना गीगा हर्ट्ज़ आपका नीचे होगा आपकी स्पीड कम होती जाएगी, लेकिन आपका रेंज बम बम हो जाएगा। और ये आप अपने वाईफाई राउटर में भी चेक कर सकते हैं, जैसे कि फाइव गीगा हर्ट्ज़ का जो सिग्नल होता है ज़्यादा दूर नहीं जाता लेकिन स्पीड ज़्यादा जाता है, और टू पॉइंट फाइव गीगा हर्ट्ज़ ज़्यादा दूर जाता है लेकिन स्पीड कम रहता है। तो यहाँ पे तो स्पीड तो दे ही नहीं रहे, ट्वेंटी किलो बिट्स पर सेकेंड है। और वो ट्वेंटी किलो बिट्स पर सेकेंड का कारण ये है कि, अ, ऐसा नहीं कि ये बॉक्स नहीं सेंड कर सकता, बात है कि सैटेलाइट भेजने में बैंड बच जाती है, क्योंकि सैटेलाइट जियो स्टेशनरी पे है, यानी कि तीस हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा दूर है। तो समझ लीजिए इसमें दो लॉ लगता है, पहला तो वो तीस हज़ार किलोमीटर दूर है, दूसरा इसे हम लोग कहते हैं, मतलब अगर आप एटमॉस्फेयर हटा भी देते हैं तो एक चीज़ होता है जिसे कहा जाता है इनवर्स स्क्वायर लॉ, यानी आप एक वाट का सिग्नल भेजें वो ऐसे ऐसे बढ़ते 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 मतलब बहुत बहुत बुरी तरह से वो घट जाएगा। तो इसी कारण से ये स्पीड बहुत, अ, कम है। ये मत समझिए कि आप इसमें एस एम एस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते इसके ऊपर कि हम इससे सब चीज़ कर लेंगे, नहीं। ये मतलब समझिए ये स्टारलिंक को नहीं हटाने वाला है। इसका काम सिर्फ आपका आईओटी डिवाइसेस के लिए एक बेसिक प्रोटोकॉल इधर से उधर कर ले, एसएमएस समझिए चलाया जा सकता है। और इसका पावर कंजम्पशन जो है, चूंकि ये सैटेलाइट से बात कर रहा है और इसे रिमोट इक्विपमेंट पे आपको लगाने के बारे में बात करना है, तो इसका पावर ड्रॉ के बारे में आपको सोचना पड़ेगा। तो ये करीब करीब बीस वाट का पावर खाता है जब ये ट्रांसमिट कर रहा है। मान लीजिए आपका ट्रांसमिट सिर्फ दिन में एक दो बार करना है तो आप बीस वाट का, अ, सोलर पैनल लगा के एक बड़ा बैटरी चार्ज कर सकते हो जो इसको दिन भर चलाता रहे, दिन रात सुबह शाम चलाता रहे। लेकिन अगर आपका ट्रांसमिशन बहुत हो रहा है तो आपको थोड़ा सा बम बम, अ, पावर स्टैक चाहिए होगा। तो वही समझिए कि ये, अ, मतलब एल बैंड का इस्तेमाल करता है और अराउंड सैटेलाइट से सीधे बात कर लेता है, ट्वेंटी के बी पी एस का लिंक दे सकता है आपको।
और फिर रहा बात कि ये तो एक बॉक्स हो गया, इसमें है बहुत सारा technology, जैसे कि सैटेलाइट अरे है जो इसमें, अ, मतलब एंटीना अरे है, और ये antenna array technically phase array का छोटा भाई समझ लीजिए, मतलब इसमें खूब सारे छोटे एंटीना है लेकिन वो सारे एंटीना डायरेक्शनल हैं, और ये खुद ब खुद एनालाइज करता है कि सैटेलाइट किस जगह पे है, क्योंकि ये आप किसी मूविंग ऑब्जेक्ट पे भी रख सकते हैं या आप गाड़ी के ऊपर भी रख सकते हैं, तो ये ट्रैक करना पड़ता है इसको। तो इसी कारण से ये ऐसा नहीं करेगा, फेज शिफ्ट नहीं करेगा, फेज शिफ्ट एंटीना बहुत महंगा होता है, तो फेज शिफ्ट करने की जगह पे ये कर रहा है कि ठीक है एंटी किस एंटीना में अभी सिग्नल अच्छा से आ रहा है, इस सिग्नल में वो सिग्नल को स्विच कर देता है। तो मतलब समझिए है इसमें खूब सारा एंटीना, और टेक्निकली ये कोशिश कर रहा है फेज शिफ्ट का बेनिफिट उठाने का, लेकिन ये वो मतलब समझिए फुल फेज शिफ्ट अरे technology नहीं है, बस डायरेक्शनल एंटीना को चूज करेगा। तो आप इससे कैसे बात करेंगे, तो इससे बात करने के लिए खूब सारे ऑप्शन है। जैसे कि अगर मान लीजिए कि आप एसएमएस कर रहे हैं और आप मोबाइल में चाहते हैं कि मान लीजिए मैं, अ, फैक्ट्री है, फैक्ट्री में सबके मोबाइल में कनेक्टेड रहे, मतलब सिर्फ एसएमएस, नॉर्मल, अ, डेटा बैंडविड्थ हो जाए, या कोई डेटा किसी मशीन से निकल रहा है, टेलीमेट्री डेटा निकल रहा है और आप चाहते हैं कि वो वाईफाई इनेबल्ड डिवाइस में चल जाए, इसमें वाईफाई हॉटस्पॉट की सुविधा दी गई है, तो आप आराम से कर सकते हैं। फिर अगर अभी आप जैसे स्मार्ट सेंसर्स के बारे में ध्यान देते होंगे तो स्मार्ट सेंसर्स में बहुत सारा स्मार्ट सेंसर, चाहे वो एबीबी का हो, सीमेंस का हो, ये सब जनरली ब्लूटूथ लो एनर्जी का इस्तेमाल करता है। तो आप इसे ऐसा बना सकते हैं कि वो सारे सेंसर, जैसे आपका बड़ा सा फैक्ट्री है, सीमेंट फैक्ट्री, बीच गांव में कहीं कोई ढंग का कनेक्शन नहीं, वो सारा सेंसर जो है स्मार्ट सेंसर, वो डेटा इसमें फीड करेगा, ये सैटेलाइट में फीड कर देगा और सैटेलाइट से आप सेंट्रल स्टेशन में कलेक्ट कर सकते हैं डेटा। अब उससे फ़ायदा क्या होता है, ये समझिए कि उससे आप सीधा आप एबीबी से सीधा आप उसको भेज सकते हैं एक लिंक कि देखिए ये आपका एबीबी आपने मोटर बेचा है मेरे को, ये मोटर का ये सेंसर डेटा है, तो वो लोग आपको खुद फ़ोन करने देंगे, देखिए सर आपका बेयरिंग का वाइब्रेशन ज़्यादा आ रहा है तो प्लीज़ उसको बिगड़ने से पहले रिपेयर कर लीजिए। या आपका बहुत बड़ा बड़ा, अ, मतलब एयर कंडीशनिंग यूनिट है जो कि इंडस्ट्रियल चीज़ में लगता है, तो उसमें जैसे मान लीजिए दिख रहा है कि एक मिनट ये जल्दी ठंडा नहीं कर पा रहा, यानी गैस लीक हो रहा है, वो तुरंत आपको पहले ही बता देगा कि पूरा आपका गैस लीक हो जाए, हालत ख़राब हो जाए, बैंड बज जाए, फैक्ट्री शट डाउन करना पड़े, उससे पहले ही आपको आ जाएगा। तो इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि इसको कैसे आप डेटा देंगे। फिर ये सब तो मैंने बात किया वायरलेस का, और अगर कब आप इलेक्ट्रिकली नॉइजी इन्वायरमेंट में, जैसे कि जहाँ पे प्लाज्मा कटर खूब इस्तेमाल होता है, आर्क वेल्डिंग ये सब खूब होता है, तो वहाँ पे वायरलेस सिग्नल पे कोई भरोसा नहीं करेगा, तो वहाँ पे आप आर एस फोर एटी फाइव का इस्तेमाल कर सकते हैं, या यू आर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, या आई, आई टू सी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यू आर्ट और आई टू सी का इस्तेमाल, आप समझिए कि आप एक गाड़ी में स्टीयरिंग व्हील होता है, स्टीयरिंग व्हील से सारा जो इलेक्ट्रिकल डेटा है वो कैसे आता है, वो जनरली आई टू सी का इस्तेमाल करके आता है। ज़रूरी नहीं कि हर एक इलेक्ट्रिकल गाड़ी में वही system हो, लेकिन कई जगह पे आई टू सी का इस्तेमाल किया जाता है। जो लोग आर्डुइनो में खूब काम करते होंगे और आर्डुइनो रास्पबेरी पाई, वो उनको पता होगा यू आर्ट और आई स्क्वायर सी का। तो यही समझिए कि मतलब इससे आप बहुत सारा टेलीमेट्री डेटा इसी में डायरेक्ट भेज सकते हैं। मतलब आप चाहे तो सबको एक मास्टर में कलेक्ट करें, मास्टर से इसको लिंक कर दें, या तो ये डायरेक्टली आपका हब के तौर पे बिहेव कर सकता है। जैसे कि मान लीजिए आप एक बोट के ऊपर लगाना चाहते हैं तो इसका यू आर्ट का इस्तेमाल करके आप खूब सारा सेंसर लगा सकते हैं, भैया, अ, फ्यूल टाइम कितना है, मेरा मोटर का आरपीएम कितना है, ये सब सीधे सीधे। जैसे मान लीजिए जो लोग फ्लीट मैनेजमेंट करते हैं, जिनके पास खूब सारे एसेट्स हैं, सबका डेटा कलेक्ट कर दे, और फिर देखिए मान लीजिए दिखता है कि ले तेरी तो हर जगह मेरा आरपीएम जरूरत से ज़्यादा भाग रहा है, मोबिल जरूरत है गाड़ी में, तो देख सकते हैं। तो यही technology है, यही आपको बेचा जाएगा। दाम बदल सकता है, लेकिन मैंने एक रफ आइडिया दे दिया जो ये लोग, अ, हर जगह बता रहे हैं।
अब बात करते हैं इसका इस्तेमाल क्या है, तिगड़म करने का फ़ायदा क्या है, इस्तेमाल क्या है। आप ये समझिए कि एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि रीच, यानी कि पहुंच कहाँ है। बहुत सारे technology, जैसे कि जब मैं बेंगलोर में था, मेरे पास ऑप्शन के ऊपर ऑप्शन थे कि मैं कौन सा फाइबर लूँ। मतलब अगर मेरे पास पैसा रहता तो मेरे पास एटलीस्ट 5 से 6 ऑप्शंस थे जो मुझे आराम से मेरे लोकेशन पे फाइबर कनेक्शन दे सकते थे। लेकिन आप फिर किसी बहुत गाँव में आ जाइए, बहुत किस्मत ख़राब हो जाएगा, अच्छा रहेगा तभी आपको फाइबर मिलेगा, नहीं तो भूल जाइए। तो हिसाब ये प्लस मेरे समझिए मेरे भैया जहाँ रहते थे, मतलब कहीं शुरू का 1-2 साल तक उनको कुछ नहीं मिला, अब जाके BSNL का थर्टी एम बी पी एस का, अ, system मिला है। तो वही समझिए एक बहुत बड़ी समस्या होती है कि रिमोट लोकेशन में कैसे जाए, किसी मान लीजिए बीच दूर दराज वाला इलाका में कैसे मिला। दूसरा, मोबाइल में तो आप करोगे क्या, मोबाइल का यानी ये मतलब था कि आपकी गाड़ी है, आपका ट्रैक्टर है, आपका बोट है, ये सब मोबाइल इक्विपमेंट में गिना जाता है। यानी कि ज-, अब ठीक है, आप कह सकते हो कि आपका फार्म एक ऐसा जगह पे जहाँ पे खूब मोबाइल टावर का कवरेज है, लेकिन ऐसा हर जगह भी हो सकता है कि आप बुलडोजर, क्रेन या बोट तो खास करके ऐसा जगह पे आप इस्तेमाल कर रहे हो जहाँ पे कोई मोबाइल टावर नहीं सिग्नल देने के लिए, तब क्या करेंगे। तो इसीलिए ये इसका मेन सेलिंग पॉइंट है कि ये सब जगह पे भी आप आईओटी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपका ट्रैक्टर मान लीजिए कहीं पे है, आप चाहोगे उसको मेंटेन करना, फिर आप मान लीजिए कोई शिपिंग कर रहे हैं तो शिपिंग कंटेनर में मान लीजिए कोई सेंसिटिव चीज़ है, जैसे कि कोई वैक्सीन है जिसका आपको देखना है कि उसका टेम्परेचर मान लीजिए जिस टेम्परेचर पर रखा गया है, टेम्परेचर कहीं ज़्यादा नहीं हो जा रहा है और तुरंत आप अलर्ट पहुंच जाना चाहिए। जैसे मान लीजिए टेम्परेचर बनाया गया था कि 0 डिग्री पर रहे और अगर वो ट्वेंटी, अ, टेन डिग्री तक गर्म होने लगा तुरंत उसको दोबारा ठंडा करना ज़रूरी हो जाता है, तो मतलब स्पॉइल होने से पहले तो आप ऐसा रख सकते हैं कि ज़ीरो है, आराम से चीज़ चल रहा है, लेकिन जैसे ही वो 5 से 10 डिग्री येलो अलर्ट भेजने लगेगा, भैया कुछ गड़बड़ हो रहा है देख लो, मतलब कहीं दरवाज़ा खुला हुआ है या मतलब जो रेफ्रिजरेटर यूनिट है काम नहीं कर पा रहा, तुरंत ध्यान दो। तो इसीलिए ट्रैकिंग और मॉनिटरिंग आप कर सकते हैं और इसका आप इस्तेमाल करते हैं वो आप पे है, मतलब आप क्या देखना चाहते हैं, क्या वो डेटा मतलब ट्वेंटी के बी एस के अंदर पैक करके भेजा जा सकता है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ इससे वायरलेस कैमरा नहीं लगने वाला। लेकिन मान लीजिए कि एग्रीकल्चर दुनिया में काफ़ी लोग सॉइल के लिए पीएच सेंसर लगाना चाहते हैं, सॉइल के लिए ह्यूमिडिटी सेंसर लगाना चाहते हैं। अब ये सब बीच देहात में कहीं पे है, क्या करेंगे, ये आराम से संभाल लेगा। तो यही का, अ, इस्तेमाल होता है। फिर ये समझिए डायरेक्ट लिंक जो आपका Smart Sensor को देता है उससे कंपनी सबको भी फायदा होता है। जैसे कि मान लीजिए, अ, कोई बड़ी कंपनी है मोटर वाली, उन्होंने बम बम मोटर बना दिया, ठीक है, अब ये सब मोटर है एक या दो मेगावाट का या दस दस मेगावाट तक का मोटर आ जाता है कुछ कुछ जगह पे। तो ये सारे मोटर में इतना उनके लिए सौ डेढ़ सौ डॉलर का इक्विपमेंट जोड़ना कोई बड़ा नहीं। वो ऐसा कर सकते हैं कि ये शायद सीधे आपके यहाँ गेटवे ही लगा दें और ये सीधे देखते रहें, मतलब उनको पता चलेगा मोटर बिगड़ने वाला है, वो आपको फ़ोन करेंगे, अरे देखिए सर जी आपके यहाँ मोटर लगाए थे 2 साल पहले और मोटर का सर्विसिंग टाइम हो रहा है और उसका वाइब्रेशन बढ़े जा रहा है, तो प्लीज़ ठीक कर लीजिए, नहीं तो बिगड़ जाएगा तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। तो वही समझिए कि आप डायरेक्ट सामान से बात करते हैं। तो आप जैसे मान लीजिए इंडिया में हर जगह आप सर्विसिंग देना चाह रहे हैं तो सर्विसिंग आप सोच समझ के अगर देते हैं, हर जगह ऑफिस खोलने की जगह से ज़्यादा बेटर रहेगा कि ज-, आप कुछ टीम बना लीजिए, ये टीम जा जाके सब जगह ठीक करती है। और अगर आपके पास डायरेक्ट रहेगा एक्सेस कि इस जगह पर जाना है, क्योंकि इसमें जीपीएस भी है, इसमें ग्लोनेस भी है, इसमें, अ, मतलब समझिए, अ, ग्लोनेस, जीपीएस और, अ, गैलीलियो system तीनों दिया गया है, तो तीनों सैटेलाइट कॉन्स्टेलेशन का डेटा लेके बहुत एक्यूरेटली बनाता है ये कि कहाँ पे है। तो डायरेक्ट Smart Sensor का लिंक कर सकते हैं। रिमोट कॉन्टैक्ट लिंक की मतलब अगर आप सिर्फ एसएमएस में काम करना चाह रहे हैं तो ये करेगा, पूरे इंडिया में कहीं पे भी एसएमएस का एक अच्छा रिलायबल सर्विस ये आपको आराम से दे सकता है, मैसेजिंग आप कर सकते हैं।
तो अब बात करते हैं इससे फ़ायदा क्या है, तो इस्तेमाल बताएं तो ठीक है, इस्तेमाल है उतना कोई बड़ी बात नहीं है। तो क्या कोई बहुत बड़ा फ़ायदा है जिसके लिए मतलब गवर्नमेंट इतना बड़ा रिस्क लिया? हिसाब यह है कि सेफ्टी के मामले में कुछ कुछ यूनिक चीज़ करता है, जैसे कि फिशरमैन के लिए, यानी कि जो बोट में गए हैं समंदर में, कैसे आप जानेंगे वो सेफ है कि नहीं। तो हिसाब ये ये हो चुका है ऑलरेडी, ये मतलब डिप्लॉयमेंट कुछ साल आ, कुछ साल कहना गलत होगा, मतलब पहले से अर्ली टेस्टिंग में हुआ था। तो उसमें ये था कि एक बोट में लगाया गया था और मतलब चार पांच बोट था, और इसका जो सेंट्रल ऑफिस था वो लोग इसको दे दिया, कोस्ट गार्ड को समझ लीजिए एक तौर से दे दिया गया था। एक बोट डूबने लगा तो जो लोग थे बोट में जो डूब रहे थे उन्होंने एस ओ एस यानी सेव our soul का ट्रिगर कर दिया, और वो ये सिग्नल चूँकि सैटेलाइट से आ रहा था, आराम से सिग्नल पहुँच गया उसके पास, और वो लोग को जैसे ही पता चला वो खोजे कि कोई है अगल बगल एरिया में, दिखा कि एक बगल में, उनको तुरंत पता कि इधर इस इलाके में जाओ, और सारे लोगों की जान बचाई ली गई। तो ये हो चुका है, तो समझ लिए सेफ्टी के मामले में। इसीलिए बार बार आपको देखेंगे तो फिशरमैन के बारे में काफ़ी चीज़ बोला जाए, क्योंकि फिशरमैन को और कोई technology से आप कवर नहीं कर सकते जब तक वो सैटेलाइट से ना आए, और आप उनको नहीं बोल सकते भैया स्टारलिंक का इंतजार करो, स्टारलिंक बहुत महंगा पड़ेगा और ज़रूरत भी नहीं है। तो यहाँ पे वही है, ये technology प्रूव हो चुकी है कि इनको आप डायरेक्ट बता सकते हो कि ए तूफान दिखने लगा है सैटेलाइट सब में, भैया निकल लो, बोरिया बिस्तर पैक करो, इनका मतलब अलर्ट आप भेज सकते हो। और प्लस टू वे है तो ये बता सकते हैं कि नहीं देखिए मेरा ये बिगड़ गया है, कुछ हमको भेजिए, या कोई बताइए नियरेस्ट कोई बड़ा शिप है जिसके पीछे हम टो करके आ जाएँ। तो ये समझना बहुत ज़्यादा सेफ्टी के मामले में बहुत बढ़िया होता है। प्लस रिमोट लोकेशन होता है, जैसे कि मान लीजिए जंगल वंगल में आग लगता है, अगर आपको शुरू में पता चल जाए आप आराम से मैनेज कर सकते हैं, लेट में पता चला गाड़ी निकल गई। ये समझिए मेडिकल सिचुएशन जैसा है कि अगर आपको बहुत पहले पता चल जाता है कैंसर है तो आराम से सल्टा लिया जाता है, नहीं पता है गया ऊपर लेके गया। तो वही बात हो जाता है कि फॉरेस्ट फायर हो, जैसे कोई डैम वूम है जो रिमोट एरिया में है, या कई जगह पे आप देख सकते हैं कि फ्लडिंग वहाँ पे हो रही है, यानी कि फ्लडिंग अब मेन एरिया में आने वाला है। अगर आप पहले डिटेक्ट कर लेते हैं आराम से अर्ली वार्निंग दे सकते हैं, वो सब के लिए बहुत फायदेमंद है। Plus accurate location of incident, जैसे कि रेलवे में ये ऑलरेडी इस्तेमाल हो रहा है, इसका समझिए इसी कैटेगरी का system कि रेलवे के सारे ट्रेन में ये सेंसर्स लगाए गए हैं, और रेलवे मान लीजिए कहीं पर अटक जाता है या कहीं डिरेल हो जाता है, तो होप करें ना हो ऐसा कभी, लेकिन मान लीजिए कुछ हो जाता है तो एग्जैक्ट लोकेशन आपको पता चल रहा है, एग्जैक्ट कि इस जगह पे, ये नहीं कि ये दोनों के बीच में कहीं होता आप खोजो कहाँ पे हुआ, नहीं, एग्जैक्ट इस जगह पे हुआ है। आप आराम से हेलीकॉप्टर से तुरंत जाके अर्ली रिस्पॉन्डर तुरंत पहुंच सकते हैं। या तो मतलब अगर आपको तुरंत पता चले इस डिस्ट्रिक्ट में है, इस जगह पे ये हॉस्पिटल है, आप उनको तुरंत बोल सकते हैं, तुरंत मतलब जब पहला पहुंचे कि ये देखिए हॉस्पिटल को बता दीजिए कि अलर्ट है, इमरजेंसी होने वाली है, आप लोग इमरजेंसी वार्ड को तैयार कीजिए। क्योंकि समझ रहे हैं जब शुरू कोई एक्सीडेंट होता है, शुरू का अगर बीस तीस मिनट में अगर आप रिस्पॉन्ड कर लेते हैं, बहुत लोगों की जान बचाई जा सकती है। तो ये समझिए एग्जैक्ट लोकेशन जानना कि यहीं एक्सीडेंट हुआ है, बस आपको बहुत कीमती समय आपको दे देता है। प्लस इंडस्ट्री में इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है, क्योंकि हर कोई ये बुरे चीज़ होने का इंतजार नहीं करेगा कि तभी इसको इस्तेमाल करें। इंडस्ट्री में मेन है कि आपकी इफिशियंसी और ऑप्टिमाइजेशन बढ़ा देगा। कि जैसे मान लीजिए आपका सबसे बड़ा कूलिंग इंडस्ट्री बहुत डिमांड होता है, बड़े बड़े फैक्ट्रीज हैं, बड़े बड़े बिल्डिंग, ऑफिस बिल्डिंग है, बम बम एयर कंडीशनिंग यूनिट चल रहा है, वो सब में जितने सेंसर डेटा है अगर एक बड़ा मैनेजमेंट यूनिट के पास पहुँच जाए, वो आराम से देख सकता है, आराम से मैनेज कर सकता है, और उसका इस्तेमाल करके काफ़ी सारा प्रिवेंटिव मेजर्स लिए जा सकते हैं। तो इसका काफ़ी फ़ायदा है, मतलब BSNL एक ऐसा चीज़ कर रहा है जो आने वाले टाइम में काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है।
तो ये था मेरा presentation narrow band internet of things के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उसे मुझे पता चले वो कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट जवाब देने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।